एपिक थारा में सभी सक्षियों और सखाओं का स्वागत है मैं हूँ आपकी सक्षी नीलू और लाई हूँ आपके लिए मुंची प्रेमचंद की लिखी लगू कथा बाबा जी का भोग इससे पहले की कहानी शुरू हो आपसे अनुरोध है कृप्या चानल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें साथे बैल आइकन प्रेस करें जिससे आपको चैनल के अप्टेट्स मिलते रहें तो प्रस्तुत है कहानी बाबा जी का भोग रामधन अहिर के द्वार पर एक साथू आकर बोला बच्चा तेरा कल्यान हो कुछ साथू पर शर्था कर रामधन ने जाकर स्त्री से कहा साथू द्वार पर आए हैं उन्हें कुछ दे दे स्त्री बरतन मांज रही थी और इस खोर चिंता में मगन थी कि आज भोजन क्या बनेगा घर में अनाज का एक दाना भी न था चैत का महीना था किन्तु यहां दोपैर ही को अंधकार चा गया था उपत सारी की सारी खलिहान से उठ गई आधी महाजन ने ले ली आधी जमिदार के प्यादों ने वसूर ली भूसा बेचा तो बैल के व्यपारी से गला छूटा बस थोड़ी सी गांट अपने हिस्से में आई उसी को पीट-पीट कर एक मन भर दाना निकला था किसी तरहां चैत का महीना पार हुआ अब आगे क्या होगा क्या बैल खाएंगे क्या घर के प्रानी खाएंगे यह ईश्वर ही जाने पर द्वार पर साथू आ गया है उसे निराश कैसे लोटाएं अपने दिल में क्या कहेगा स्त्री ने कहा क्या दे दू कुछ तो रहा नहीं रामधन बोला चादेख तो मटके में कुछ आटा वाटा मिल जाए तो लेा स्त्री ने कहा मटके जार पुंच कर तो कल ही चूला जला था क्या उसमें बरकत होगी रामधन बोला तो मुझसे तो यह ना कहा जाएगा कि बाबा घर में कुछ नहीं है किसी के घर से मांगला स्त्री बोली जिससे लिया उसे देने की नौबत नहीं आई अब और किस मुझसे मांगू रामधन बोला देवताओं के लिए कुछ अंगोवा निकाला है ना वही ला दे आओं स्त्री बोली देवताओं की पूजा कहां से होगी रामधन बोला देवता मांगने तो नहीं आते समाई होगी करना ना समाई होगी ना करना स्ट्री बोली अरे तो कुछ अंगोवा भी पंसेरी तो पंसेरी है बहुत होगा तो आद सेर इसके बाद क्या फिर कोई साधू ना आएगा उसे तो जवाब देना ही पड़ेगा रामधन बोला यह बला तो टलेगी फिर देखी जाएगी स्ट्री जुंजलाकर उठी और एक छोटी सी हांडी उठा लाई जिसमें मुश्किल से आद सेर आटा था वह गेहूं का आटा बड़े यतन से देवताओं के लिए रखा हुआ था रामधन कुछ देर खड़ा सोचता रहा तब आटा एक कटोरे में रखकर बाहर आया और साधु की जोली में डाल दिया महात्मा ने आटा लेकर कहा बच्चा अब तो साधु आज यहीं रमेंगे कुछ थोड़ी सी दाल दे तो साधु का भोग लग जाए रामधन ने फिर आकर्स्त्री से कहा संयोग से घर में डाल थी रामधन ने डाल नमक उपले जुटा दिये फिर कुए से पानी खीच लाया साधु ने बड़ी विधी से बाटियां बनाई डाल पकाई और आलू जोली में से निकाल कर भुर्टा बनाया जब सब समगरी तयार हो गई तो रामधन से बोले बच्चा भगवान के भोग के लिए कौड़ी भर घी चाहिए रसोई पवित्र ना होगी तो भोग कैसे लगेगा रामधन बोला बाबाजी घी तो घर में ना होगा साधु बोला बच्चा भगवान का दिया तेरे पास बहुत है ऐसी बाते ना कहे रामधन बोला महराज मेरे गाय भैंस कुछ नहीं है घी कहा से होगा साधु बोला बच्चा भगवान के भंडार में सब कुछ है जाकर मालकिन से कहो तो रामधन ने जाकर स्त्री से कहा घी मांगते हैं मांगने को फीक पर घी बिना कौर नहीं धस्ता स्त्री बोली तो इसी दाल में से थोड़ी लेकर बनिये के यहां से ला दो जब सब किया है तो इतने के लिए उन्हें क्यों नाराज करते हो घी आ गया साधू जी ने ठाकूर जी की पिंडी निकाली घंटी बजाई और भोग लगाने बैठे खूब तन कर खाया फिर पेट पर हाथ फेरते हुए द्वार पर लेट गए ठाली बटली और कल छुली रामधन घर में मांजने के लिए उठा ले गया उस रात रामधन के घर चूला नहीं जला खाली डाल पका कर ही पीली रामधन लेटा तो सोच रहा था मुझसे तो यही अच्छे